हेलो बच्चों, कैसे हो? Now let's start the series third. ठीक है, थर्ड किसकी है? 1 और 2 मार्क्स के क्वेश्चंस की है ना। ये बहुत हेल्पफुल है गाइस, कुछ क्वेश्चन अमेजिंग है। जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखें, क्वेश्चन फर्स्ट देखें, write the number of reflexive relation if set A has 3 elements. Guys अब इसका फॉर्मूला तो NCERT में भी नहीं है, पर कई बार प्री बोर्ड्स में ऐसे जनरली यार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, पर 12th board के पेपर जो होते हैं वो 10th जैसे ईजी नहीं होते हैं, ध्यान रखना। अब गाइस फॉर्मूला देखना, नंबर ऑफ, अब तुम में से कई लोग पहली बार पढ़ेंगे, कई बच्चे पहली बार पढ़ेंगे, ध्यान रखना। तो नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन का फॉर्मूला है 2 की पावर में n into n minus 1। ठीक है, यहाँ पे इसको इस तरह भी कहा जा सकता है कि n into n square minus n, doesn't matter, but formula क्या है नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन का, 2 की power n into n minus 1। Make sure इसको आप लोग अपनी NCERT में ही लिखो, नोट्स वोट्स तो ठीक है, NCERT के ऊपर जहाँ पे 1.1 है वहाँ लिख डालो, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं अपन। अब कितना n कितना है, 3 है, तो टोटल नंबर इक्वल्स टू 2 की पावर 3 इंटू 2, तो 2 की पावर 6 जो कि होता है कितना, 64। मतलब 64 रिलेशन बन सकते हैं जो कि कौन हो, रिफ्लेक्सिव हो। क्लियर है पक्का? So pause the video and note down guys. चलो बच्चा लो, क्वेश्चन नंबर सेकंड इजी है, टफ नहीं है, आराम से प्लीज स्टार्ट करें, कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, x plus Y की वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है, कुछ नहीं है, कंपेयर कर लो, x minus y equals to minus 1, 2x minus y equals to 0, कटा minus x equals to minus 1, x कितना आया, 1 आया, 1 को रखो यहाँ पे, ठीक है, तो y आ रहा है, कितना आ रहा है, 1 रहा यहाँ पे और y आया 2। कोई टफ नहीं है, चलें अपन आगे। चलो बच्चा क्वेश्चन नंबर थर्ड इजी है, डिटरमिनेंट निकालना है। देखो कुछ चीज़ों में ज़्यादा समझाने का नहीं है, सिंपल समझ में आ जाएगा। Cos 15 into cos 75 minus sin 75 और sin 15 है ना। एक काम करते हैं ना, 75 यहाँ लिख देता हूँ और 15 यहाँ कर देता हूँ, बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। जरा देखो ये फॉर्मूला कैसे बन रहा है, cos A cos B minus sin A sin B, किसका होता है formula, cos A plus B, ध्यान रखना, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हुआ, ये cos A plus B, ठीक है। नाउ तो क्या बना, cos 80 90, cos 90, cos 90 कितना होता है भाई, कितना होता है, 0 या पक्का ना 0। Clear? Pause the video, note down फटाफट चल रहे हो ना मेरे साथ? चलो हाँ बच्चा, क्वेश्चन नंबर फोर्थ बात करते हैं। इजी क्वेश्चन है, वो ज़्यादा 1 मार्क क्वेश्चन है, ज़्यादा चीज़ें लिखते नहीं है अपन इसके अंदर।
साइन पावर 7x, कुछ बच्चों को आंसर पता है, क्या आंसर है? 0। कैसे? माइनस ए से ए है, फंक्शन को देखते हैं कि फंक्शन इवन है या ऑड है। कई बच्चे आगे चले जाओ, कोई टेंशन नहीं है। कितना आएगा? साइन के अंदर नेगेटिव बाहर आता है और पावर भी क्या है? ऑड है, तो ये ऑड फंक्शन है। तो ऑड फंक्शन का आंसर क्या होता है? ठीक है, ज़्यादा प्रॉपर्ली लिख नहीं रहे, जरूरत भी नहीं है, ये इतना लिखो एग्जाम में, it's more than enough. ठीक है, because question is only of 1 marks. यहाँ आ जाओ, sec square upon cosec square. ठीक है, तो जरा देखो, सेक हो जाएगा 1 अपॉन कॉस स्क्वायर, कॉसेक हो जाएगा 1 अपॉन साइन स्क्वायर, ये ऊपर चला जाएगा। हालांकि NCERT का ही है, ज़्यादा ऐसा लोड नहीं है, स्टिल। अब कई बच्चे tan square x का इंटीग्रेशन लिख देते हैं, क्या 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 सेक एक्स, अरे नहीं बाबा, अब बदलेगा ये, कई बहुत बच्चे भूलते हैं बहुत। इसको लिखेंगे अपन लोग sec square x minus 1 dot d x. Sec square क्या होता है? क्या होता है? Tan x minus x plus c। क्या फंडा क्लियर है? टफ होना है, अरे बड़ा आसान है। ठीक है, perfect, pause the video and note it down. चलो आगे चलते हैं बच्चा लोग, क्वेश्चन नंबर 6 now. ठीक है, क्या कहता है यहाँ पे? Find the area covered by equals to y equals to mod x and x axis from x equals 0 and x to x equals to 1। भाई मोमेंट पे आपको पता तो है ना ऐसा ग्राफ कैसे बनता है, भूल तो नहीं गए ना ऐसे। ठीक है, फिर कहता है x equals 0। अब कुछ लोग सुन लो, यहाँ कुछ लोगों को दिक्कत आती है, है ना, x equals 0 की लाइन बनती है ऐसे, ये 0 है ना, और 1 की बनेगी ऐसे। बहुत ही क्लियर है ना, याद रखना x equals 0 तो y axis पे लाइन ड्रॉ होगी, ठीक है ना, क्योंकि y पे सारे x क्या होते हैं, 0 होते हैं। x ऐसे बनेगा, x equals 0 ऐसे बनेगा और x equals to 1 ऐसे बनेगा। ठीक है ना, बहुत ही सिंपल सी बात है, स्ट्रिप लेते हैं अपन ऐसे, तो एरिया 0 से 1 y dot d x। अब सुनो, एक छोटी सी गलती बच्चा कर सकता है मासूमियत में, क्या गलत करता है वो ऐसे लिखता है, ये मॉड एक्स लिख देता है। क्या लिख देता है? Mod x। अब मॉड एक्स का इंटीग्रेशन तो होता ही नहीं है, आता ही नहीं है, होता ही नहीं है, खोलना पड़ता है इसको। ये बात ध्यान रखना बच्चा लोग, हमेशा ये होती है y equals to x की लाइन, क्योंकि ये पॉजिटिव फर्स्ट क्वाड्रेंट में जा रही है, और ये लाइन होती है y equals to minus x, because हम जानते हैं कि मॉड हमेशा खुलता है प्लस x और माइनस x में। ठीक है, तो ये जो लाइन होती है, ये वाली लाइन ये होती है y equals to x, और ये वाली लाइन होती है y equals to minus x। आप लोग डब्बे बना के देखो, आपको ये लाइन ऐसे ही मिलेगी। ठीक है, मुझे डिटेल कंसेप्ट सिखाना पड़ता है, कई लोगों को आता है। देखो बच्चा, चीज़ें अगर आती है तो डबल स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नाउ ये क्या हो जाएगा, x square by 2, ठीक है, 1 रखो तो 1 by 2 minus 0 half square unit. अगर बोर्ड एग्जाम में करते हैं अगर ये क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन आराम से 30 सेकेंड्स या मैक्स टू मैक्स 1 मिनट के अंदर हो जाना चाहिए। Clear, perfect, pause the video and note down. चलो सो गाइस क्वेश्चन नंबर 7 पे बात करते हैं। 7 क्वेश्चन क्या कहता है, find the value of p for which the vectors are parallel. ये वेक्टर्स पैरेलल हो, है ना। चलो तो हमको पता है क्या, कुछ बच्चे तो भूल चुके होंगे, बताओ मुझे बताओ रिलेशन क्या होता है, अगर दो वेक्टर पैरेलल होते हैं तो रिलेशन क्या होता है, क्या होता है, a1 upon a2 b1 upon b2 equal to c1 upon c2, है ना। ध्यान रखना जो लोग भूल चुके हैं दो वेक्टर, है ना, प्लीज ध्यान रखना, a1 upon a2 b1 upon b2 equal c1 upon c2। तो उधर का a1 कौन है, ये 3, b1 ये रहा, c1 1, ठीक है, और इधर a2 b2 c2, clear है। 3 upon 2 minus 6 upon minus 4 p upon 1, अच्छा नहीं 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 नहीं, 1 upon p, 1 upon p, clear हो गया। तो भाई क्या है, देखो ये 3 और 2, इसको किसी को पकड़ लो, 3 by 2 equals to 1 upon p, p equals to 2 by 3, खत्म। क्या था टफ, कोई टफ नहीं है, बस ये रिलेशन हमें याद होना चाहिए। Clear, pause the video note down guys, and note नहीं कर रहे हो तो ये चीज़ें याद रखना, जो लोग फर्स्ट टाइम रिवीजन में देख रहे हैं प्लीज़ ध्यान रखना। एंड गाइस काफ़ी सारी सीरीजेज हैं, ठीक है ना, सबको देखना, सब में कुछ नया, हमेशा कुछ क्वेश्चन ऐसे नए, कुछ पुराने, कुछ देखे हुए, कुछ नए मिलते रहेंगे, ठीक है। चलो सो गाइस क्वेश्चन नंबर 8 पे बात करते हैं। क्या कहता है, the intercept made by the plane 2x minus 3y plus 5z plus 4 on the coordinate axis are. Guys do we know the formula of intercept form of a plane? Equation किसकी है, पहली बात तो देखो इक्वेशन सर्च करो, प्लेन की इक्वेशन है, है ना। अब किस किस को याद है भाई, जरा बोलो, इंटरसेप्ट फॉर्म क्या था, x upon a plus y upon b plus z upon c equals to 1। Condition was this, equals to 1 होना चाहिए, प्लस 1 होना चाहिए। इक्वेशन क्या है? अच्छा guys always check playlist and, है ना, चैनल पे जाके प्लेलिस्ट हमें चेक करना, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी, बहुत सारी चीज़ों की वीडियोस मिलेंगे, ठीक है ना। कहीं के तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पर कहीं के नहीं भी हैं तो please go and check, okay. Now अब 2x minus 3y plus 5z equals to minus का 4। अब हमको पता है कि इक्वल्स टू प्लस 1 आना चाहिए, तो फिर डिवाइड बाय किससे, 4 या माइनस 4, माइनस 4, ओके ठीक है।
ये कट गया तो कितना हो गया, 1 हो गया, इक्वल्स टू में क्या आ गया 1, कैंसिल किया 2, यहाँ देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, ये 3 कहाँ चला जाएगा नीचे, है ना, ऊपर मुझे प्योरली x y और z मिलना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे तो x upon -2 plus y upon 4/3 plus z upon -4/5। Can you see that इधर भी 5 जो है ठेठ नीचे चला जाएगा, तो x intercept कितना है भाई -2, y intercept 4/3 and z intercept -4/5। Perfect है, श्योर है, देखो बहुत इजी है, Perfect. Pause video, note down, समझ में आया, 1 मार्क क्वेश्चन है, क्लियर। चलो नाउ बच्चा क्वेश्चन नंबर 9 क्या कहता है, find the vector equation of a line passing through this 2 points. Now किन किन बच्चों ने वेक्टर मुझसे पढ़ा है, मैंने वेक्टर में बहुत ही अमेजिंग शॉर्ट ट्रिक्स दे रखी थी, है ना। मेक श्योर अगर पढ़ा हो तो बहुत अच्छी बात है। R equal to A plus lambda B, और नहीं पढ़ा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ए कौन है, पासिंग पॉइंट, और बी कौन है, डायरेक्शन रेशियो, है ना। पर मैं तो अपने अंदाज में कराता हूँ, मैं ज़्यादा बड़े फॉर्मुलाज नहीं कराता। गाइस जिन्होंने नहीं पढ़ा हो ना भाई, पढ़ना, बहुत ही शानदार लेवल पर काम करा हुआ है वहाँ पे। अब ए क्या होना है, आपको याद है मैंने क्या पढ़ाया था, अगर कोई लाइन 2 पॉइंट से पास हो रही है तो फर्स्ट वाले को ए मान लेंगे, तो I 0 j plus 2k, है ना। और जो डायरेक्शन देखो, और dr क्या होगा, किसी को याद है, x2 minus x1, y2 minus y1, z2 minus z1, 3 minus minus 1 4, ये हो जाएगा 4, ये हो जाएगा 4। तो मेरा b कितना आया, 4i plus 4j plus 4k, ठीक है। तो r equals to a plus lambda b, a कितना है -i plus 2k, lambda 4i plus 4j plus 4k। Clear है, आसान, बहुत ही ईजी है, Perfect. Pause video, note down. चलो आगे चलते हैं। सो बच्चा let's do the last question of this video, question number 10, ठीक है। इजी क्वेश्चन तो है बट कई लोगों को दिक्कत आज भी आता है ना, ध्यान रखना। Sine inverse sine -17 pi by 8, है ना। हमको पता है कि साइन इनवर्स का जो रेंज होता है वो होता है -90 से 90। Do we know कि बच्चों ने पढ़ा है, मुझसे पढ़ा है, मैंने बहुत प्यारी प्यारी शॉर्ट ट्रिक सिखा रखी उधर, है ना। चलो, और नहीं पढ़ा हो तो आता ही होगा, इसमें क्या है, तभी तो ये सीरीज देख रहे हैं अपन। अब जरा देखो, हमको पता है कि साइन, हालांकि एग्जाम में नहीं लिखना है, मैं फिर भी ये वीडियो है ही इसलिए ताकि आप लोग रिकॉल कर सके अपने पढ़ी हुई चीज़ों को। माइनस बाहर आ जाता है और इस साइन के अंदर से भी माइनस यहाँ से यहाँ आया, फिर यहाँ से यहाँ पहुँचा, हाँ कि ना भाई साहब ऐसे मत करो, ठीक है। तो इधर साइन बाहर आ गया, साइन 17 पाई बाय 8। अब जरा देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। 17 बाय 8 मतलब बोले तो 2 pi plus pi by 8, 16 plus 1 17। अब ये कितना होता है 2 pi plus theta, first quadrant पहुंचा ही है। अब पाई बाय 8 माइनस 90 से 90 के बीच में आता है, तो ये साइन इनवर्स और साइन गायब हो जाएगा, बचा कितना पाई बाय 8 और ये माइनस, तो माइनस का pi by 8। So this is your answer. This is 2 mark question, ठीक है। यहाँ पे now I hope so सबको समझ में आया होगा अच्छे से, है ना। फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन हो रहा है, कैसा लग रहा है बताना मुझे कमेंट्स में। व्हाट्सअप नंबर भी है, check playlist and description always, ठीक है। एंड वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.